स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Apni Class में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको आपकी Rajasthan board कक्षा बारहवीं में हिंदी विषय के नए सिलेबस के अनुसार मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा। दोस्तों, आप मेरा विश्वास कीजिए, मैं आपसे 100 परसेंट गारंटी लेकर कहता हूं कि मैं आपको जो प्रश्न बताऊंगा वो आपको आपके हिंदी के पेपर में ज़रूर देखने को मिलेंगे। तो चलिए देखते हैं हमारे इस हिंदी के पेपर को। तो इसमें हमारे पास में सबसे पहले आता है इस पेपर का खंड ए। तो इसका जो पहला प्रश्न है इसमें कहा गया है स्वरों में कितनी मात्राएं होती है। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि हिंदी भाषा के अंदर टोटल कितने स्वर होते हैं। टोटल हमारे पास में ग्यारह स्वर होते हैं। तो इस प्रकार से टोटल मात्राएं भी कितनी होगी, ग्यारह मात्राएं होंगी, यानी कि पहले का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो आगे चलते हैं, हमारे पास में दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है, पूर्व हिंदी की प्रमुख बोली कौन सी है। तो दोस्तों जो पूर्व हिंदी है उसकी प्रमुख बोली बघेली भी है, अवधी भी है, छत्तीसगढ़ी भी है, यानी कि ये तीनों की तीनों क्या हैं, हिंदी भाषा की प्रमुख बोलियां हैं। यानी कि दूसरे का करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। आगे हमारे पास में तीसरा प्रश्न पूछा गया है, उपमेय और उपमान की तुलना किस अलंकार में होती है। तो दोस्तों आप मुझे जल्दी से इस प्रश्न का जो उत्तर है वो कमेंट बॉक्स में बताओ, मैं देखता हूँ कि कौन सा विद्यार्थी है वो होशियार है। आगे हमारे पास में चौथा क्वेश्चन पूछा गया है, शब्द एक अर्थ अनेक किस अलंकार की पहचान है। तो दोस्तों शब्द एक और अर्थ अनेक जो अलंकार है वो हमारे पास में अलंकार होता है यमक अलंकार, यानी कि चौथे का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आगे हमारे पास में पांचवा प्रश्न पूछा गया है, टेंडर शब्द का हिंदी अर्थ क्या होता है। तो दोस्तों जो टेंडर शब्द है उसका हिंदी अर्थ होता है निविदा, यानी कि पांचवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आगे हमारे पास में छठा प्रश्न पूछा गया है, ग्रांट शब्द का हिंदी अर्थ क्या है। तो दोस्तों जो ग्रांट शब्द है उसका हिंदी अर्थ होता है अनुदान, यानी कि छठे का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे हमारे पास में सातवां प्रश्न पूछा गया है, कल तुम्हारे हाथ पांव टूट जाएंगे, ऐसा वाक्य सुनकर क्या अनुभूत होगा। तो दोस्तों जाहिर सी बात है ऐसा सुनकर हमें क्या होगा, भय होगा, यानी कि डर होगा, यानी कि करेक्ट आंसर क्या होगा सातवें का ऑप्शन नंबर सी। आगे हमारे पास में आठवां प्रश्न पूछा गया है, रहीम के अनुसार विपत्ति में धन किस तरह लुप्त हो जाता है। तो दोस्तों आपको बताना है कि यदि हमारे पास में कोई विपत्ति आ गई, कोई घोर संकट आ गया, तो जो धन है वो किस प्रकार से लुप्त होगा। तो दोस्तों आप आसानी से बता सकते हो। आगे हमारे पास में नौवां प्रश्न पूछा गया है, फीचर से क्या प्रभावित होता है। उसी के आगे दसवां प्रश्न है, मीडिया की भाषा में स्टोरी किसे कहते हैं। तो दोस्तों ये आपको जो ऑप्शन है वो आपको दिए होंगे और आपको कॉपी के अंदर बताना होगा कि ए सही है, बी सही है या सी या डी सही है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको कहना चाहूँगा कि कृपया करके आप एक कॉपी और पेन ले लीजिए और मैं आपको जितने भी प्रश्न बता रहा हूँ आप इन्हें अपनी कॉपी पर लिखते जाइए। इससे होगा यह है कि ये जैसे ही वीडियो मेरी खत्म होगी तब आप इन प्रश्नों का दोबारा से रिवीजन है वो अपनी कॉपी से देख के कर सकते हो। साथ ही दोस्तों अब तक हमने जो एक से लेकर के दस तक के प्रश्न देखे हैं वो छोटे छोटे प्रश्न देखे हैं एक एक नंबर के। तो अब आगे हमारे पास में वस्तुनिष्ठ प्रश्न न आकर के अति लघुत्तरात्मक प्रश्न आते हैं, जिनका जो उत्तर है वो हमें एक पंक्ति के अंदर लिखना होगा। जैसे कि दूसरा प्रश्न है, इसमें आपको अपठित गद्यांश दिया गया है। जैसे कि अपठित गद्यांश है, सड़क चलते आदमी को आम आदमी कहा जाता है। तो हमने क्या किया, इस अपठित गद्यांश की पहली लाइन ही पढ़ी है और जब हम दूसरा प्रश्न पढ़ेंगे तो इसका उत्तर हमें आसानी से मिल जाएगा। इसमें कहा गया है कि आम आदमी किसे कहा गया है। तो दोस्तों आम आदमी क्या करता है, सड़क चलते आदमी को ही आम आदमी कहते हैं। यानी कि दोस्तों आपको अपठित गद्यांश सबसे पहले अच्छी तरह पढ़ लेना है उसके जो उत्तर हैं वो आपको आसानी से मिल जाएँगे। जैसे कि तीसरा प्रश्न, सड़क किस पर अपनी छाप छोड़ती है, तो इसके उत्तर भी आपको गद्यांश के अंदर मिल जाएँगे। चौथा है, पांचवा प्रश्न है, मूर्ख आदमी कौन नहीं होता है, तो दोस्तों आप आसानी से इन प्रश्नों के उत्तर हैं वो दे सकते हो। तो आगे हमारे पास में छठा प्रश्न आता है, जिसमें आपको अपठित पद्यांश दिया गया है। जैसे कि अपठित पद्यांश है, मनमोहिनी प्रकृति की जो गोद में बसा है, सुख स्वर्ग सा जहाँ है, वह देश कौन सा है, जिसका चरण निरंतर रत्नेश धो रहा है, जिसका मुकुट हिमालय, वह देश कौन सा है। तो दोस्तों जो हमारे पास में पद्यांश होते हैं वो आसानी से पल्ले नहीं पड़ते हैं, लेकिन फिर भी जब आप इन पद्यांश के जो प्रश्नों को देखोगे तो आपको इनके उत्तर हैं वो मिल जाएंगे। जैसे कि छठा प्रश्न है, रत्नेश किसके चरण धो रहा है। दोस्तों तो इस प्रश्न का जो उत्तर है वो आपको पद्यांश के अंदर मिल जाएगा। जैसे कि कहा गया है कि जो रत्नेश है वो निरंतर चरण धो रहा है, किसके धो रहा है, मनमोहिनी प्रकृति के। तो दोस्तों आपको पद्यांश के अंदर इसका उत्तर है वो मिल जाएगा। उसी के आगे सातवां प्रश्न है, संसार का शिरोमणि से क्या तात्पर्य है। आठवां प्रश्न है, सब अंग किससे सजे हैं। तो आप चिंता मत कीजिए दोस्तों, आपको सभी प्रश्नों के उत्तर हैं वो पद्यांश को पढ़ने के बाद मिल जाएंगे। आगे हमारे पास में नौवां प्रश्न आता है, जिसमें आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। जैसे कि नौवां प्रश्न है, सिंचा हुआ उसके आगे रिक्त स्थान, वह देश कौन सा है, यानी कि सिंचा हुआ देश है वो कौन सा आपको बताना है। आगे हमारे पास में दसवां क्वेश्चन आता है, फीचर में किसका महत्व होता है। तो दोस्तों किसका यानी कि यहाँ पे रिक्त स्थान जो आएगा उसकी आपको पूर्ति करनी होगी। आगे हमारे पास में ग्यारहवां प्रश्न है, वर्णों के सार्थक मेल को क्या कहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे भी आपको रिक्त स्थान है वो भरना होगा। आगे हमारे पास में इस पेपर का खंड बी आता है, जिसका जो बारहवां प्रश्न है इसमें कहा गया है, प्रबंधक जिला परिषद जयपुर की ओर से विभिन्न अस्थायी पदों पर नियुक्ति हेतु समाचार पत्र में एक विज्ञप्ति या विज्ञापन का प्रारूप तैयार कीजिए। यानी कि दोस्तों हमने क्या किया, एक नौकरी निकाली है और उस नौकरी को हम दैनिक भास्कर के अंदर पब्लिश करना चाहते हैं, तो आपको एक विज्ञापन है वो तैयार करना होगा। तो दोस्तों आप आसानी से कर सकते हो। आगे हमारे पास में तेरहवां प्रश्न है, बिहारी ने शिवाजी के जीवन काल को सफल क्यों बताया है। तो दोस्तों आप आसानी से बता सकते हो। आगे हमारे पास में चौदहवां प्रश्न है, रहीम दास के अनुसार व्यक्ति को अपनी बड़ाई क्यों नहीं करनी चाहिए। तो दोस्तों ये जो हमारे पास में प्रश्न आ रहे हैं ये आपकी जो पुस्तक है वहाँ से लिए गए हैं, आपकी जो पुस्तक के अंदर पाठ हैं वहाँ से लिए गए हैं। आगे हमारे पास में पंद्रहवां प्रश्न पूछा गया है, हुमायूं की प्रार्थना पर ममता के मन में क्या विचार उठे। तो दोस्तों आपको साथ ही यहाँ पे उत्तर शब्द सीमा है वो भी दी गई है। जैसे कि पंद्रहवें प्रश्न में आपको चालीस शब्द है वो लिखने हैं, तभी आपको दो नंबर है वो मिल पाएंगे। आगे हमारे पास में सोलहवां प्रश्न पूछा गया है, लेखक की सारी थकावट, निराशा और खिन्नता कब छूमंतर होगी और क्यों, ठेले पर हिमालय के आधार पर लिखिए। आगे हमारे पास में सत्रहवां प्रश्न पूछा गया है, कवि भूषण ने मुगल सैनिकों का चेहरा पीला पड़ने का क्या कारण बताया है। तो दोस्तों आपको इसका उत्तर है वो दे देना है। आगे हमारे पास में अठारहवां प्रश्न पूछा गया है, चूरन वाले भगत जी पर बाजार का जादू प्रभाव क्यों नहीं डाल पाता, बाजार दर्शन जो पाठ है उसके आधार पर आपको बताना है। तो आगे चलते हैं हमारे पास में उन्नीसवां प्रश्न पूछा गया है, जनसंचार माध्यमों के आधार पर साक्षात्कार के भेदों का परिचय दीजिए। उसी के आगे बीसवां प्रश्न है, वार्ता, रिपोर्ताज और डायरी लेखन में क्या अंतर है। तो दोस्तों आपको फिर से कहना चाहूँगा कि आप इन प्रश्नों को अपनी कॉपी पर लिख लो, क्योंकि वीडियो खत्म हो जाने के बाद में आपको ये प्रश्न है वो बहुत काम आएंगे। तो आगे हमारे पास में इक्कीसवां प्रश्न पूछा गया है, लेख व फीचर लेखन शैली में क्या अंतर है। दोस्तों इस प्रश्न का जो उत्तर है वो आपको अस्सी शब्दों में लिखना होगा। इसी के अथवा में दोस्तों एक और प्रश्न दिया गया है, यात्रा वृत्तांत लेखन में ध्यान रखने योग्य बातें कौन सी है वो लिखिए।
आगे हमारे पास में बाईसवां प्रश्न पूछा गया है, निम्नांकित विषयों में से किसी एक विषय पर लगभग 300 शब्दों में आपको निबंध है वो लिखना है। टॉपिक आपको दे रखे हैं, पर्यावरण संरक्षण एक दायित्व, दूसरा है नारी तो नारायणी, तीसरा है मेरे सपनों का भारत और चौथा है राजनीति में अपराधीकरण। तो आगे हमारे पास में जो तेईसवां प्रश्न है, इसमें आपको कवि और लेखक का जो जीवन परिचय है वो देना है। देख सकते हैं कवि शमशेर सिंह बहादुर और साहित्यकार है धर्मवीर भारती। इसका आपको क्या करना है, जीवन परिचय देना है, यानी कि साहित्य परिचय वो आपको बताना है। आगे हमारे पास में इस पेपर का खंड डी आता है, जिसका जो चौबीसवां प्रश्न है, इसमें आपको गद्यांश दिया गया है। दोस्तों आपको क्या करना है, इस गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या करनी है, यानी कि आपको ये बताना है कि ये जो गद्यांश है वो कौन से पार्ट से लिया गया है और इस गद्यांश को किस लेखक ने लिखा है। तो देखिए इसमें गद्यांश है, सबसे अधिक कौन था, सैन। बच्चों की तरह चंचल, चिड़ियों की तरह चहकाता हुआ बोला, भाई साहब हम तो बंड स्ट्रक हैं। दोस्तों ये जो हमारे पास में गद्यांश है वो आपकी पुस्तक के किसी एक पार्ट से लिया गया है, तो आप बताइए कि ये कौन सा पार्ट है। आगे हमारे पास में इस पेपर का पच्चीसवां प्रश्न आता है, इसमें आपको एक पद्यांश दिया गया है, इस पद्यांश की आपको सप्रसंग व्याख्या करनी है। तो देख सकते हैं पद्यांश है, बिपति भय धन न रहे, रहे जो लाख करोड़, नभ तापे छिपी जात है, ज्यों रहीम भय भोर। तो दोस्तों आपको बताना चाहूँगा, जो पद्यांश होता है उसे तो लिखता है कवि और जो गद्यांश होता है उसे लिखता है लेखक। तो आप ये बात याद रखना। तो आपको बताना है कि ये जो पद्यांश है वो किस कवि ने लिखा है और ये कौन से पार्ट से लिया गया है। इसी के अलावा में आपको एक और पद्यांश दिया गया है, सबन के ऊपर ही ठाडो रहीबे के जोग। तो दोस्तों आप आसानी से इसका बता सकते हो कि ये कौन से पार्ट से लिया गया है और इसका अर्थ क्या है। आगे हमारे पास में इस पेपर का खंड ये आता है, तो इसका जो छब्बीसवां प्रश्न है वो आपकी पुस्तक के अंदर जो भय चैप्टर है वहाँ से लिया गया है। देखिए इसमें कहा गया है भय के साध्य और असाध्य दोनों रूपों को उदाहरण से ही समझाइए। तो दोस्तों आप आसानी से बता सकते हो। इसी के अथवा में आपको एक और प्रश्न दिया गया है, उपभोक्तावाद से प्रभावित समाज में उपभोक्ताओं के शोषण से बचाने के लिए आप क्या क्या सुझाव देना चाहेंगे, बाजार दर्शन पाठ के आधार पर लिखिए। यानी कि दोस्तों ये जो प्रश्न है वो आपका जो बाजार दर्शन पाठ है वहाँ से लिया गया है। बाजार एक जादू है, मनमोहक चीज़ है, यानी कि इसके बारे में आपको बताना है। आगे हमारे पास में सत्ताईसवां प्रश्न है, कवि बिहारी के दोहों की शिल्पगत विशेषताएं आपको बतानी है। ये जो उत्तर है आपको अस्सी शब्दों में लिखना है। दोस्तों सत्ताईसवें प्रश्न के अथवा में भी आपको एक और प्रश्न देखने को मिल जाएगा, हम तो दोहूं भांति फल पायो, पद का भाव स्पष्ट करते हुए बताइए कि सूरदास ने गोपियों के माध्यम से ऐसा क्यों कहलवाया है। तो दोस्तों आप आसानी से बता सकते हो। दोस्तों सत्ताईसवें प्रश्न के अथवा में भी आपको एक और प्रश्न देखने को मिल जाएगा, पठित अंश के आधार पर बताइए कि भूषण वीर रस के कवि थे। तो दोस्तों आप बता सकते हो कि भूषण क्या थे, वीर रस के कवि थे, आपको ये स्पष्ट करना है। आगे हमारे पास में इस पेपर का अट्ठाईसवां प्रश्न आता है, हल्दी घाटी का युद्ध बड़ा रोमांचकारी था, कैसे, कथन को स्पष्ट कीजिए। दोस्तों तो आप बता सकते हो कि हल्दी घाटी का युद्ध है वो किस प्रकार से रोमांचकारी था और किन किन के मध्य हुआ, कब हुआ, तो आप आसानी से इसकी व्याख्या वो कर सकते हो। दोस्तों अट्ठाईसवें के अथवा में भी आपको एक प्रश्न दिया गया है, यदि आप लहना सिंह के स्थान पर होते तो युद्ध भूमि में क्या करते और अपने वचन का पालन कैसे करते, उसने कहा था कहानी के आधार पर विवेचना कीजिए। दोस्तों तो इस प्रश्न में आपको बताना है कि यदि आप लहना सिंह की जगह होते तो क्या आप सूबेदारनी जी का जो वचन है कि मैं सूबेदार को वहाँ पे बचाऊंगा तो वो आप पूरा करते या नहीं करते, आपको ये बताना है। दोस्तों तो इस प्रकार से मैंने आपको इस वीडियो के अंदर आपके Rajasthan board कक्षा बारहवीं में जो हिंदी का पेपर होने वाला है दो हज़ार इक्कीस के अंदर, उसके वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न बताए। दोस्तों, इन्हीं प्रश्नों के आने का आपके एग्जाम में फुल चांस है। तो दोस्तों, आप अपने एग्जाम को देने से पहले इन प्रश्नों को जरूर पढ़कर जाना और साथ ही यदि आपको ये प्रश्न अच्छे लगे हों तो इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और साथ ही यदि आपको कोई ऐसा फ्रेंड है जो कि आपके साथ क्लास ट्वेल्व में पढ़ता हो और उसका भी हिंदी का पेपर होने वाला हो तो उसको भी ये वीडियो शेयर कर दो ताकि वो भी हिंदी सब्जेक्ट के अंदर अच्छे से अच्छे नंबर ला सके। तो दोस्तों, अब इस वीडियो में तो इतना ही था। अब मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।